इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि क्या आप पिछले दो सालों की, तीन सालों की वीज़ा पर्पस के लिए या फिर किसी भी लोन पर्पस के लिए क्या आप इनकम टैक्स रिटर्न यहाँ पे फाइल कर सकते हैं। एक्चुअली होता है क्या है ना, कई लोग रेगुलर बेसिस पे ITR फाइल नहीं करते हैं। उनको जब भी ITR की नीड होती है तब जो भी यहाँ पे पर्पस होता है, चाहे वीज़ा का पर्पस है, कार लोन चाहिए, होम लोन चाहिए, तो यहाँ पे उनको दो से तीन सालों की ITR की रिक्वायरमेंट होती है। अब देखिए, हर ITR की ना एक ड्यू डेट होती है, अगर आप उसको मिस कर देते हैं तो क्या उसके बाद में भी आप गवर्नमेंट पेनल्टी भरने के बाद में भी क्या आप ITR फाइल कर सकते हैं? अगर करनी है तो उसका क्या सॉल्यूशन है, तो ये सब कुछ जानने को मिलेगा आपको इस वीडियो के अंदर। तो देखिए, पहले ये समझ लेते हैं कि ड्यू डेट्स वगैरह क्या रहती है ITR की। तो देखिए, ITR की जो ड्यू डेट है वो आपके फाइनेंशियल ईयर के ऊपर डिपेंड करती है। फाइनेंशियल ईयर आपका जो है अप्रैल से लेकर मार्च के बीच में चलता है। जैसे अभी फाइनेंशियल ईयर तेईस और चौबीस एंड हुआ है, जो कि अप्रैल 2023 से स्टार्ट हुआ था, मार्च 2024 तक एंड हो गया। अब जो फाइनेंशियल ईयर होता है उसको एक डिजिट अगर आप आगे बढ़ा देते हो तो वो कहलाता है आपका असेसमेंट ईयर। तो अभी असेसमेंट ईयर चौबीस और पच्चीस खत्म हुआ है, अभी इसकी ITR फाइलिंग यहाँ पे शुरू हो चुकी है और हर साल जो ITR की ड्यू डेट रहती है वो जुलाई के अंदर रहती है, तो उसकी ड्यू डेट भी जो है थर्टी फर्स्ट जुलाई दो हज़ार चौबीस रहने वाली है। अब जुलाई के बाद में भी आप ITR फाइल कर सकते हो, लेकिन वहां पे आपको गवर्नमेंट की पेनल्टी भरनी पड़ती है। अब बीलेटेड जो ITR होती है उसकी भी भाई एक ड्यू डेट रहती है रहती है इकतीस दिसंबर 2024, यानी हर साल जो है एंड होने से पहले ही अगर आपको ITR फाइल करनी तो बीलेटेड आप कर सकते हो। वहां पे भी आपको गवर्नमेंट की पेनल्टी देनी पड़ती है। अगर जीरो से ढाई लाख की इनकम यानी कि जो निल रिटर्न होती है वो अगर आप फाइल करते हो तो कोई पेनल्टी नहीं लगती है। ढाई से पाँच की इनकम दिखाते हो, हज़ार रुपए की पेनल्टी होती है और अबाउट the five lakh rupees पाँच हज़ार रुपए की पेनल्टी होती है। तो देखिए, पहले यहाँ पे जो है पॉसिबल नहीं हुआ करता था, एक बार बीलेटेड ITR ड्यू डेट निकल गई उसके बाद में आप ITR फाइलिंग नहीं कर सकते थे। लेकिन ये चेंजेस हो चुका बजट 2022 के अंदर, क्योंकि गवर्नमेंट जो है एक नया सेक्शन लेकर गया है, एक नई जो है यहाँ पे आ, फीचर लेकर के आया ITR के अंदर, जिसका नाम था ITR you. ITR you का मतलब है ITR अपडेटेड रिटर्न। अब जैसे यहाँ पे बीलेटेड ITR के अंदर ड्यू डेट होती है तो क्या ITR यू के अंदर भी ड्यू डेट होती है? तो जी हाँ, बिल्कुल ड्यू डेट होती है। इसकी लास्ट डेट ड्यू रहती है, जो भी आपका असेसमेंट ईयर ऐड हो रहा है हो रखा होता है उसके दो सालों के अंदर आपको ITR यू फाइल करनी पड़ती है। एग्जाम्पल से समझते हैं, मान लो असेसमेंट ईयर चौबीस सौ पच्चीस है, ठीक है, अब ये ऐड हो रहा है पच्चीस के अंदर, तो दो साल यानी कि छब्बीस सत्ताईस इसकी ड्यू डेट रहेगी इकतीस मार्च 2027। इसका मतलब क्या होगा, मान लो आज मेरे से कोई यहाँ पे तीन साल की ITR मांगता है तो उसको मैं असेसमेंट ईयर चौबीस सौ पच्चीस की ITR दे सकता हूँ, असेसमेंट ईयर तेईस सौ चौबीस की दे सकता हूँ, असेसमेंट ईयर बाईस सौ तेईस की दे सकता हूँ। तो इससे होता क्या है, आपकी जो तीसरे साल वाली ITR की ड्यू डेट होगी वो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी राइट now इकतीस मार्च 2025 रहेगी, फिर तेईस चौबीस की छब्बीस रहेगी और चौबीस पच्चीस की सत्ताईस हो गई। तो किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर आप पिछले अपने तीन सालों की जो है ITR यू के थ्रू अपनी ITR निकाल सकते हो। लेकिन देखिए ITR यू जो है ना वो हलवा नहीं है, इसके अंदर कुछ कंडीशन लगी होती है। पहली चीज, अगर आपको नील की ITR निकालनी है, यानी अगर आपकी इनकम ढाई लाख से कम है तो भाई ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, ITR यू के थ्रू आप नहीं निकाल सकते हैं।
और उसके अलावा अगर आपके बिजनेस के अंदर लॉसेज है या अगर आपका टीडीएस कटा हुआ है, आपका टीडीएस रिफंड बनता है, तो उस केस में भी भाई आईटीआर पॉसिबल नहीं हो पाती। अब बात करते हैं कि भाई क्या हैक्स है आईटीआर यू फाइल करने के। तो देखिए अगर आप स्टिल यहाँ पे वीज़ा पर्पस या लोन पर्पस के लिए आईटीआर यू यहाँ पे फाइल करना चाहते हैं तो एटलीस्ट आपको ढाई लाख से ऊपर और पाँच लाख के नीचे इनकम दिखानी पड़ेगी, जिससे आपकी जो पेनल्टी लगती है हज़ार रुपये की, वो आपको सिर्फ पे करनी है गवर्नमेंट को और उससे आपकी आईटीआर यू निकल जाती है। इसके अलावा अगर आपकी इनकम जो है मोर देन फाइव लाख रुपीज़ है तो उस केस में यहाँ पे जो है आपको पाँच हज़ार रुपये की पेनल्टी पे करनी पड़ेगी। साथ में जो टैक्स लाइबिलिटी बनेगी वो तो पे करनी है, उसके साथ में पच्चीस परसेंट से लेकर पचास परसेंट तक एडिशनल टैक्स भी आपको पे करना पड़ेगा। बात करते हैं कि भाई आईटीआर यू फाइल कैसे होती है, तो वैसे देखिए इसके ऊपर मैंने बहुत सारे वीडियोस बना रखे, हर असेसमेंट ईयर के वीडियोस हमारे मेन चैनल के ऊपर कवर है। तो आपको क्या करना है, यूट्यूब के ऊपर सिंपली सर्च कीजिए आईटीआर यू और हमारा brand name MyOnlineCA लिख दीजिए और जो भी असेसमेंट ईयर की आप फाइल करना चाहते हो वो आप सर्च कर सकते हो, तो भाई बाकायदा आपको वीडियो मिल जाएगा। तो देखिए फाइलिंग कैसे होती है, मैं आपको एक सिंप्लीफाई ओवरऑल तरीका बता देता हूँ, बाकी सारे वीडियोस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर भी दे दूंगा। तो पहली चीज़, मोबाइल से भाई फाइल नहीं कर पाओगे, इसके लिए आपको एक एक्सेल की यूटिलिटी जो है डाउनलोड करनी पड़ती है, उसके अंदर प्रॉपर जो है आपको जेएसएन फाइल प्रिपेयर करनी पड़ती है, सारे फिगर्स वगैरह दिखाने पड़ते हैं, पेनल्टी जो भी होती है वो आपको ऑनलाइन पे करनी पड़ती है। भाई अगर मैं फ्रैंकली बात करूं तो एक नॉर्मल आईटीआर के कंपैरिजन में आईटीआर यू यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होती है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी टेक्निकलिटीज़ होती है जो एक प्रोफेशनल जो होते हैं वो अच्छे से समझ जाते हैं। तो देखिए अगर मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँ, अगर आप स्पेशली वीज़ा पर्पज़ या कोई भी लोन पर्पज़ के लिए स्पेशली आईटीआर यू फाइल कर रहे हैं तो डेफिनेटली भाई आपको प्रोफेशनल की हेल्प लेनी चाहिए। उसके सबसे बड़ा रीज़न ये है कि एक बार अगर आपने आईटीआर यू यहाँ पे गलत फाइल कर दी तो भाई उसको करेक्शन करना इम्पॉसिबल है। जी हाँ, तो अगर आपने गलती से कोई भी मिस्टेक कर दी तो फिर उसको आप रिवाइज या फिर करेक्ट नहीं कर पाओगे। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप एक प्रोफेशनल एक्सपर्ट से अपनी आईटीआर फिलअप कराना चाहते हैं तो उसकी लिंक भी मैंने आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे रखी है और जितनी भी मैंने चीज़ें बताई इन सभी के लिंक्स भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Thank you guys, thank you very much.